प्रवासी मजदूर और बाकी लोग थे, उनकी सेवा करने का मौका मिला। कभी कभार लेफ्ट राइट बाएं दाएं उसमें लीडरशिप करना एक अलग प्रकार की क्वालिटी लगती है और पुलिस को ज्यादातर उस प्रकार की लीडरशिप का अनुभव आता है। लेकिन जब इस प्रकार के काम में जुड़ते हैं जिसमें बाएं दाएं कम होता है, अपनी बुद्धि शक्ति से और विश्वास से समस्या का समाधान करना होता है और उस समय लीडरशिप देना बहुत ही अनेक गुणों की आवश्यकता को अनुभव कराता है। और इसलिए मेरा पक्का विश्वास है कि संकट के कालखंड में आपको जाने का जो मौका मिला है, सामान्य स्थिति में गए होते तो आप थाना, ड्यूटी, एफआईआर, कानून, इश्यूज, इसी में उलझ जाते। मैं मानता हूं ये भी आपके जीवन में एक अवसर था कि सीधा आपको समाज जीवन के उन संकट काल से जुड़ना पड़ा और आपने उसमें समाधान करने का प्रयास किया। और मुझे विश्वास है कि आप तो टेक्नोलॉजी के बैकग्राउंड के हैं, आपने उस सेवा के काल में टेक्नोलॉजी का भी भरपूर उपयोग किया होगा। टेक्नोलॉजी के माध्यम से व्यवस्थाओं को विकसित करना, लोगों को काम बांटना, उसका रिपोर्टिंग करना, एनालिसिस करना, ये जरूर आपने अच्छे ढंग से किया होगा। तो अब आसाम की सेवा और सूरत का रंग भर करके आगे बढ़िए आप। बहुत शुभकामनाएं दास। Thank you.
जय हिंद सर।
जय हिंद।
सर मेरा नाम तनुश्री है और मुझे जम्मू एवं Kashmir कैडर एलोकेट हुआ है। मेरी district practical training sir Srinagar में हुई थी। इंटेलिजेंस और फोर्सेस का यूज करते हुए पुलिस कैसे आतंकवादी गतिविधियों से लड़कर देश की सुरक्षा में कार्य कर रही है, इस बात का प्रत्यक्ष प्रमाण मुझे मिला देखने को। वहाँ पे सर काउंटर टेररिस्ट ऑपरेशन में भी पार्ट लेने का मौका मिला मुझे। सिक्योरिटी फोर्सेस सर एक जुनैद सहराई नामक आतंकवादी को काफी लंबे समय से पकड़ने का प्रयास कर रही थी। जुनैद हिजबुल मुजाहिदीन में कमांडर था और वैली में रिक्रूटमेंट का कार्यभार संभालता था। सर 18 मई को जम्मू Kashmir पुलिस के स्पेशल ऑपरेशन ग्रुप को यह खबर मिली कि वो अपने एक आतंकी साथी के साथ किसी समर्थक के घर पे था। तो तुरंत ही पुलिस, एसओजी और सीआरपीएफ की एक टीम ने योजना बनाकर घर को घेरा और आतंकियों को पकड़ने की कोशिश की। जैसे ही सर हम घर के अंदर गए, आतंकियों ने हमारे ऊपर फायरिंग शुरू की, जिसमें हमारा एक जवान भी घायल हो गया। सर पर्सनली मेरे लिए काफ़ी भयभीत करने वाला क्षण था, बट जैसा कि हमारे जवान और टीम ने साहस दिखाया, ना कि घायल ना कि सिर्फ घायल जवान को सुरक्षित स्थान पे पहुंचाया, बल्कि ऑपरेशन को तब तक चालू रखा जब तक हमने दोनों टेररिस्ट को न्यूट्रलाइज नहीं किया। सर, चूंकि यह घर शहरी जगह पे स्थित था, इसीलिए पुलिस को काफ़ी और कठिनाइयों का भी सामना करना पड़ा, जैसे आमजन की रक्षा और कोई लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन और ना डेवलप हो सके, इसका भी ख्याल रखना। सर, मुझे पहली बार मानवीय चेहरा का भी देखने को मिला मौका पुलिस का, क्योंकि जहां पे एक टीम ऑपरेशन देख रही थी, वहीं दूसरी टीम सर निर्दोष व्यक्तियों को, जिसमें महिलाएं, बच्चे और वृद्ध शामिल थे, उनको सुरक्षित स्थान पर ले जा रही थी और एक दूसरी टीम पत्थरबाजों से भी निपट रही थी। सर, मेरे लिए यह पुनः पुष्टि हुई थी कि देश की आंतरिक सुरक्षा और निर्दोष व्यक्ति की सुरक्षा में अगर एक पुलिसकर्मी को अपनी जान की भी बाजी लगानी पड़े तो यह हमारे लिए प्राथमिकता होती है।
तनुश्री, आप मूल कहाँ से हैं
सर, मैं बिहार से हूँ सर।
और पढ़ाई क्या हुई आपकी?
सर, मैंने निफ्ट गांधीनगर से टेक्सटाइल डिजाइन में स्नातक किया।
अच्छा, आप भी गुजरात में जाकर के आई हो।
Yes sir.
तो ये टेक्सटाइल और टेरर कैसे गुजारा करोगी?
सर, ट्रेनिंग अच्छी मिली है सर, कर लूँगी।
देखिए, टेक्सटाइल में धागे जोड़ने होते हैं और टेरर में धागे खोलने होते हैं, तो बहुत ही तो अलग-अलग पहलू के काम करने पड़ेंगे आपको।
Yes sir.
चलिए, मैं थोड़ा पुलिसिंग के सिवाय आप, मेरा मन करता है मैं आपसे बात करूं। ये ठीक है कि जो हम रोज अखबार में पढ़ते हैं, लगातार टेरर की घटनाएं, वही मेन न्यूज होते हैं। इसके सिवाय भी इस पूरे क्षेत्र की विशेषता है, चाहे जम्मू हो, लद्दाख हो, वैली हो, करगिल हो। और मेरा सौभाग्य रहा है कि मुझे काफ़ी समय वहाँ काम करने का मौका मिला है किसी समय। सचमुच में बहुत ही अच्छे लोग हैं, बहुत ही प्यारे लोग हैं और मुझे विश्वास है कि हम सबके प्रयासों से उनकी जो खुशनुमा जिंदगी है वो हम वापस ले पाएंगे। लेकिन आपने टेक्सटाइल किया हुआ है और Kashmir की ये ताकत है, Kashmir की विशेष ताकत है। आप बैठिए तनुश्री, आप बैठिए। Kashmir की एक विशेष ताकत है और इसलिए वहां हर घर में उनकी उंगलियों में आप लोग जो चार चार पांच साल पढ़ाई करके लेके आते हो ना, उससे ज्यादा ताकत उनकी उंगलियों में होती है। जिस प्रकार के शॉल वगैरह वो हाथ से बनाते हैं, टेक्सटाइल का काम जो वहां होता है वो अद्भुत है। आप पुलिसिंग के समय भी महीने में अगर आपको दो दिन, तीन दिन, चार दिन भी अगर छुट्टी मिलती है, मैं आपसे आग्रह करूंगा कि जहां की आपकी ड्यूटी लगे, आप वहां की जो बहनें हैं उनके छोटे-छोटे समूह बनाइए, दस-दस का, पांच-पांच का, दस का, पंद्रह का, और जिनके पास रूटीन में वो टेक्सटाइल से संबंधित कुछ न कुछ काम करते हैं, आप एक एक्स्ट्रा एक्टिविटी के रूप में यूनिफॉर्म के सिवाय उनके साथ घुल मिल करके ऐसे पांच सात दस ग्रुप बना दीजिए जैसी आपकी क्षमता। और जो आपके टेक्सटाइल के अनुभव है और वे परंपरागत रूप से जिस टेक्सटाइल, इन दोनों को जोड़ने का प्रयास कीजिए, उनको मॉडर्न डिजाइनिंग सिखाइए। आप देखिए आपकी पुलिसिंग की ताकत में भी ये बहुत बड़ी ताकत बन जाएगी। तो मैं आपको तो बिल्कुल दूसरे रास्ते का काम दे रहा हूं, क्योंकि सचमुच में आप उनसे जुड़ेंगे, क्योंकि मैं बहुत जुड़ा हूं इन लोगों से कभी, आपको अद्भुत अनुभव होगा। इतने प्यारे लोग हैं, इतने प्यार से रखते हैं और उनमें कुछ न कुछ नया करने की, सीखने की ताकत होती है। तो आप जरूर उस पर बल दीजिए और हम लोग सामूहिक प्रयत्न से जो बच्चे गलत रास्ते पर चले जाते हैं उनको पहले से ही रोकने की दिशा में अब हमें काम करना है और वो काम महिला पुलिस अफसरों से बहुत अच्छा हो सकता है। उन बच्चों को वापस लेने में, उनकी माताओं को समझाने में बहुत बड़ा काम हमारी विमेन फोर्स कर सकती है। मुझे विश्वास है कि आप उस प्रकार का नेतृत्व दोगी और गलत रास्ते पर जाने से पहले ही बच्चों को बचा ले, उसी दिशा में हम काम कर लेंगे तो शायद बहुत बड़ी सेवा होगी। तो तनुश्री, मेरी आपको शुभकामना है और गांधीनगर से आपने जो पाया है वो जरूर वहां पर भी रंग लाएगा।
Thank you sir.
Thank you.
जय हिंद सर।
जय हिंद।
सर, अ, अभी एक अंतिम अधिकारी है सर, वो आप, आप, आपके साथ अपना एक्सपीरियंस शेयर करेगा सर।
सर। सर मैं ओम प्रकाश जाट राजस्थान के नागौर जिले का निवासी हूँ सर, और मुझे गुजरात कैडर आवंटित हुआ है। और कोरोना महामारी के दौरान मेरी फील्ड ट्रेनिंग गुजरात के वलसाड जिले में हुई थी सर। सर इस महामारी के दौरान हमने देखा कि जो माइग्रेंट
आपने ये तनुश्री और दास के पास से गुजरात जान लिया कि नहीं जान लिया?
सर जाना सर जो है मैंने खुद भी जाना, इनसे भी जाना और मेरे गुजराती दोस्तों से भी जाना सर।
अच्छा,
आ, सर इस महामारी के दौरान आ, क्योंकि वलसाड एक प्रमुख औद्योगिक केंद्र है तो बहुत सारे माइग्रेंट वर्कर्स वहाँ रहते थे सर। तो इन माइग्रेंट वर्कर्स को ना सिर्फ स्वास्थ्य संबंधी चुनौतियों का सामना करना पड़ा था, बल्कि आ, बल्कि इनको बेरोजगारी और भूखमरी का भी संकट इन पर आया था। तो ऐसे समय में आपके मार्गदर्शन में वलसाड पुलिस ने बाकी प्रशासन की इकाइयों के साथ मिलकर बहुत ही संवेदनशीलता और सक्रियता के साथ काम किया था। सर इस समय मैंने ये सीखा कि एक खाकी के पीछे छुपा हुआ एक संवेदनशील इंसान मुसीबत के समय बियॉन्ड कॉल ऑफ ड्यूटी जाकर जनता की हर तरह की समस्याओं का समाधान करने के लिए 24 घंटे तत्पर रहता सर। सर आपकी सुशासन की परिकल्पना के अनुसार किसी भी जनता की हर समस्या के लिए एक सिंगल पब्लिक इंटरफेस होना चाहिए। इस महामारी के दौरान वो पब्लिक, वो सिंगल पब्लिक इंटरफेस वो पुलिस थी और हमने इस, इस, इस जिम्मेवारी को बखूबी निभाया था सर। सर मैं आपके सामने कुछ तथ्यों का उल्लेख करना चाहूंगा। सर वलसाड में माइग्रेंट वर्कर्स के लिए जो हमने खाने पीने की व्यवस्था करी थी उसमें हमने बहुत सारे देश भर से जो आर्थिक व्यवस्था, आर्थिक जो मदद आई थी उसको चैनलाइज करके बेनिफिशरीज का आइडेंटिफिकेशन करके उनमें वल्नरेबल एक एक एरिया असाइन करके
सुनाई नहीं दिया। हाँ हाँ ठीक है, सुनाई दिया, सुनाई दिया। हम्म।
इंडिविजुअल डोनर को एक एक एरिया असाइन करके टोटल तीस हजार परिवारों को दो महीने से भी ज्यादा समय के लिए उनके डोर स्टेप पे राशन की डिलीवरी करी थी sir. Sir inter departmental coordination का पुलिस ने इस समय में बहुत ही एक मिसाल पेश करी थी। आ, सर आपकी जानकारी में लाना चाहूंगा कि इस समय वलसाड से टोटल इकसठ हजार माइग्रेंट्स को उनके घर भेजा गया था, जिनमें पुलिस ने भारतीय रेल और प्रशासन की बाकी इकाइयों के साथ बहुत ही कोऑर्डिनेशन के साथ काम किया था। माननीय आपका, आपके संदेश के अनुसार पुलिस ने इंडस्ट्री और माइग्रेंट लेबर के बीच में इंटरफेस का भी काम किया। हमने इंडस्ट्रीज के लेबर रिक्वायरमेंट का असेसमेंट किया और माइग्रेंट की स्किल मैपिंग करके उन दोनों के बीच ना सिर्फ लेबर्स को लेबर्स को रोजगार मिला, बाकी जो डिस्ट्रेस माइग्रेशन, जो भय का वातावरण था, वो भी कम हुआ सर। माननीय, आपके आपके संदेश के अनुसार हमने स्लम एरियाज में जाके घर घर जाकर मकान मालिकों से ये ये गुहार लगाई कि वो इन माइग्रेंट लेबर्स का किराया माफ करे और मुझे इस देश के नागरिकों पर गर्व है कि उन्होंने इस रिक्वेस्ट को अपना राष्ट्र धर्म समझकर स्वीकार किया था। जैसा कि सर आपने कहा था कि हमारी सबसे बड़ी पूंजी जो जनता का हमारे में विश्वास है, वही हमारी सबसे बड़ी पूंजी है और हम इस पूंजी को बढ़ाते जाएंगे। और सर, अब मुझे याद है जब आप हम आपके निवास स्थान पर मिले थे तो आपने ये बोला था कि पुलिस की एक ऐसी इमेज होनी चाहिए कि आ, कि कोई भी आम आम आदमी उनसे आके मिल ले, वो भय नहीं दिखना चाहिए, वो हेल्प के अकॉर्डिंग चलना चाहिए। तो वो वो जिम्मेवारी हम बखूबी निभाएंगे, हम आपको इसके लिए आश्वस्त करते हैं। जय हिंद सर।
आप लोगों ने इस समय ये काम किया है। एक बात और देखी होगी आपने कि हमारे देश में समाज की शक्ति कितनी जबरदस्त है। सरकार से भी अनेक गुना शक्ति समाज में होती है। और आपने इस पूरे संकट काल में जब फील्ड में थे तो आपने ऑब्जर्व किया होगा, आज भी अगर उस चीजों को स्मरण करें तो करिए, हो सके तो डायरी में लिख भी दीजिए। समाज की सक्रियता के कारण सरकार पहुंची हो या न पहुंची हो, व्यवस्था पहुंच पाई हो न पहुंच पाई हो, समाज का कोई कोई बंदा वहां जरूर पहुंचा होगा और उस गरीब के आंसू पोंछने का काम किया होगा, भूखे को खिलाने का काम किया होगा, मरीज की दवाई का काम किया होगा। ये आप सबने अनुभव किया होगा। हमारे देश की ये सबसे बड़ी विशेषता है। और मैं आपको एक अनुभव सुनाता हूं। जब कच्छ में भूकंप आया तो मैं तो उस समय मुख्यमंत्री नहीं था, लेकिन एक वॉलंटियर के रूप में मैं वहां काम करता था। तो कई विदेश के लोग भी वहां काम के लिए आए थे, अनेक देशों की संस्थाएं वहां काम कर रही थी, लेकिन वो अपना शाम को पाँच छः बजे के बाद काम बंद कर देते थे और अपने अपने टेंट वगैरह साथ में ले आए थे, वो स्नान वान करके वहीं पहुंच जाते थे। तो मैं फिर उनको मिलने जाता था, उनसे बातें करता था। मैंने उनको पूछा कि आपको यहाँ आए हैं, क्या अनुभव कर रहे हैं? एक बड़ा इंटरेस्टिंग विषय उन्होंने बताया कि साहब हम उसके पहले टर्की में भूकंप हुआ था, उसमें से कुछ लोग टर्की से भी होकर के आए थे, कुछ लोगों का अन्य देशों का भी अनुभव था। तो कह रहे थे अब हम दुनिया में कई देशों में ऐसे जब संकट होते हैं तो हम पहुंचते हैं, वॉलेंटरी सेवाएं करते हैं और वहां पर या तो रेड क्रॉस एनजीओ के रूप में काम करता है या कोई वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के लोग होते हैं।
और ज्यादातर उन्हीं के आसपास सब चीजें चलती। बोले यहाँ तो हम देख रहे हैं हर गली मोहल्ले में कोई एनजीओ है, कोई खाना पका रहा है, खाना पहुंचा रहा है, कोई बीमारों की चिंता कर रहा है। बोले इतना सिविल सोसाइटी का संगठित रूप में कंट्रीब्यूशन ये हमारे लिए अचरज है। मेरा कहने का तात्पर्य यह है कि हमारे देश में हम शासन व्यवस्था में जनशक्ति को जितना जोड़ने की आदत डालेंगे, इवन इन पुलिसिंग, आप देखिए हमारी सरलता भी बहुत बढ़ जाएगी, हमारे विश्वास का व्याप भी बढ़ेगा और हम बहुत ही कम एफर्ट से मैक्सिमम रिजल्ट ले पाएंगे। और उसमें हिस्सेदार होने वाला हर नागरिक ये सक्सेस को अपनी सक्सेस मानेगा। जब ये स्थिति बनती है तब शासन की, शासन में बैठे हुए अधिकारियों की, हमारे मुलाजिमों की ताकत अनेक गुना बढ़ जाती है। और इसलिए इसमें से एक चीज भी हम अनुभव करें कि समाज की शक्ति का हमेशा आदर करें।